देखो eleven number question, eleven number question कह रहा है एक सरल रेखा वन कॉमा जीरो और टू कॉमा थ्री बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा खंड पर लंब है। देखो ध्यान दो इधर, जैसे ये एक रेखा हो गई, इसके आपको बिंदु क्या दे रहा है, इसके बिंदु जो दे रहा है वो दे रहा है वन कॉमा जीरो और वन कॉमा जीरो और आपको दे रहा है दो कॉमा तीन, और इसको मिलाने वाली रेखा पर ये वाली रेखा जो है, जो हमें जिसका समीकरण निकालना है वो क्या है, लंब है, तो ये इस पर हो जाएगी लंब। ठीक है, तो हमें पता है कि इसकी प्रवणता अगर निकाल लें तो इसकी प्रवणता जो होगी वो माइनस वन अपॉन एम होगी, होगी कि नहीं होगी, बता चुके हैं लंब रेखा की प्रवणता। तो पहले निकालेंगे वन कॉमा जीरो और टू कॉमा थ्री से होकर जाने वाली रेखा की प्रवणता। इसकी प्रवणता जब m बराबर निकालेंगे तो पढ़ चुके हैं, क्या पढ़ा है, y one minus y two, तो वाई वन दे रहा है जीरो माइनस वाई टू दे रहा है तीन upon x one minus x two, x one दे रहा है वन और माइनस एक्स टू कितना दे रहा है दो, बराबर हो जाएगा माइनस तीन बटे माइनस वन बराबर आ जाएगा तीन। अब लंब रेखा की प्रवणता, लंब रेखा की प्रवणता, लंब रेखा की जो प्रवणता होती है वो क्या होती है, एम डैश बराबर होता है माइनस वन अपॉन एम होता है, तभी तो लिखते हैं M one into M two बराबर माइनस वन, तो एम डैश बराबर आएगा माइनस वन अपॉन एम की वैल्यू रख देंगे तीन, ये आ गई प्रवणता। अब देखो एक चीज़ और कह रहा है कि ये किस अनुपात में विभाजित करता है, एक अनुपात यम के अनुपात में विभाजित करता है। यह इस रेख, यह रेखा इसको किस अनुपात में विभाजित कर रही है, एक अनुपात एन के अनुपात में विभाजित कर रही है, अंदर से विभाजित कर रही मतलब अंतः विभाजित कर रही। तो निकालेंगे एक अनुपात एन के अनुपात में विभाजित करने वाले बिंदु, बिंदु के निर्देशांक, बिंदु के निर्देशांक, इसके हम लोग निर्देशांक निकालेंगे। तो निर्देशांक का निकालने का आपको फार्मूला पता है कि एक्स वाई बता बराबर होता है M one X two plus M two X one upon M one plus M two और M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two.
ये एम वन एम टू अनुपात है, ये एम प्रवणता थी, एम डैश लंब रेखा की प्रवणता थी। एम वन की जगह कितना रखेंगे, एक, एक्स टू की जगह कितना रखेंगे, ये एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू, तो एक्स टू की जगह दो, plus M two X one, X one की जगह कितना रखेंगे एक, और एम टू की जगह कितना रखेंगे N, N into one upon M one plus N two, तो मतलब one upon one plus N comma M one की जगह फिर वही one, Y two, Y two कितना दे रहा था तीन, plus M two, M two कितना दे रहा है एन, वाई वन कितना दे रहा है zero upon one plus N हो जाएगा। यहाँ तक आ गई बात समझ में। इसके बाद जब करेंगे तो ये आएगा two plus N upon one plus N comma ये आएगा थ्री प्लस ये हो जाएगा जीरो, तो three upon one plus N, ये आ गए बिंदु। अब आपको बिंदु भी पता चल गए और एम प्रवणता भी पता चल गई। तो लंब रेखा का समीकरण जब निकालेंगे, इस रेखा का समीकरण, लंब रेखा का समीकरण, लंब रेखा का जब समीकरण निकालेंगे तो क्या आएगा, आएगा y माइनस वाई वन बराबर M dash X minus X one. तो y माइनस वाई वन और वाई वन कितना आया है three upon N plus one बराबर एम डैश, एम डैश की जगह कितना रखेंगे minus one upon three, X minus X one, X one कितना दे रहा है, एक्स वन दे रहा है आपको क्या आया था two plus N upon one plus two plus N upon one plus N. अब इसको सॉल्व करेंगे, इसमें N plus one L C M लेंगे तो इसमें आएगा N plus one Y minus हो जाएगा वन अपॉन थ्री, इसमें एल सी एम लोग लेंगे वही वन प्लस एन, तो ये हो जाएगा one plus N X minus two minus N. One plus N से वन प्लस एन कट गया, तीन का इधर मल्टीप्लाई होगा तो three N plus one Y minus तीन त्रिक नौ, ये माइनस वन का अंदर गुणा होगा तो माइनस के one plus N X plus के हो जाएगा टू और प्लस के एन। इसको इस तरफ लाएंगे, जब इस तरफ लाएंगे तो काय का हो जाएगा प्लस का, तो हो जाएगा one plus N X plus three N plus one Y बराबर नाइन उस तरफ जाएगा प्लस का, तो प्लस के नाइन और प्लस के टू हो जाएगा इलेवन प्लस एन। यही इस क्वेश्चन का क्या होगा, समीकरण हो गया। देखिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन कह रहा है उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो निर्देशांकों से समान अंतःखंड काटती है। तो माना, अब देखो अंतःखंड होता क्या है पहले ये समझ लो। जैसे ये कोई रेखा है तो ये वाला जो भाग हो गया वो एक्स अक्ष पर कटा अंतःखंड है, ये वाला जो भाग हो गया वो वाई अक्ष पर कटा अंतःखंड है। अब आपसे कह रहा है और अंतःखंड रूप समीकरण जो होता है वो होता है X upon A plus Y upon B बराबर वन के। ये आपका फार्मूला होता है अंतःखंड रूप समीकरण का। तो कह रहा है समान अंतःखंड काटता है, तो माना एक्स अक्ष पर कटा अंतःखंड, एक्स अक्ष पर कटा अंटाखंड मान लेंगे ए और वाई अक्ष पर अक्ष पर कटा अंताखंड बराबर बी। समान कह रहा है तो ये भी क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब अंताखंड रूप समीकरण रूप समीकरण क्या होता है, x upon A plus Y upon B, लेकिन बी जो होता है वाई अक्ष पर कटा अंटाखंड और वाई अक्ष पर कटा अंटाखंड भी कितना है, ए है, और बराबर कितने के होता है, वन के, समीकरण फर्स्ट। अब कह रहा है ये रेखा बिंदु किससे जाती है, यह रेखा जो है दो कौमा तीन से होके जाती है, क्योंकि बिंदु जो हैं आपके दो कौमा तीन इस रेखा पर स्थित हैं, इस रेखा पर स्थित हैं, अतः ये बिंदु इस समीकरण को संतुष्ट करेंगे। तो इसमें ये बिंदु रखेंगे तो x की जगह पे रखेंगे दो, दो बटे ए प्लस यहाँ पे रखेंगे कितना तीन, तीन बटे ए बराबर एक के कितना हो जाएगा तीन दो पाँच बटे ए बराबर वन के, तो ए का इसमें गुणा करेंगे तो ए बराबर कितना आ जाएगा पाँच, ए का मान आ गया। ए का मान समीकरण एक में रख दो, ए का मान समीकरण एक में रखने पर जब समीकरण एक में रखेंगे तो आएगा x upon five plus y upon five बराबर वन, फाइव एलसीएम लेंगे होगा एक्स प्लस वाई बराबर वन, पाँच इस तरफ चला जाएगा तो आ जाएगा x plus y equal five के। ये इसका आंसर हो गया। समझ में आया? देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है बिंदु दो कॉमा दो से जाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके द्वारा अक्षों से कटे कटे अंतःखंडों का योग नौ हो। तो हमने माना एक्स अक्ष पर कटा अंटाखंड, कटा अंताखंड, एक्स अक्ष पर कटा अंटाखंड बराबर ए और वाई अक्ष पर कटा अंटाखंड अंताखंड बराबर बी के। आपसे कह रहा है अंताखंडों का योग जो है वो आपको दे रहा है नौ, ये दिया है। तो इससे अगर हम लोग बी का मान निकालेंगे क्या आएगा, नाइन माइनस ए आ जाएगा। अंताखंड रूप समीकरण निकालेंगे, अंतःखंड रूप जब समीकरण निकालेंगे तो होता है x upon a plus y upon b बराबर कितने के? वन के ये समीकरण हो गया। अब देखो x upon a plus y upon b की जगह कितना रखेंगे? नाइन माइनस ए इक्वल कितने के रख देंगे? वन के। समीकरण दो। ये समीकरण किससे होके जाता है? बिंदु दो कॉमा दो से होके जाता है। ठीक है तो रेखा जो है, रेखा बिंदु दो कॉमा दो से जाती है। अतः इसमें रखेंगे x की जगह दो, y की जगह दो तो x की जगह दो बटे प्लस वाई अपॉन दो दो बटे नाइन माइनस ए बराबर वन के। ऊपर क्या ले कॉमन मिल रहा है? दो। दो हम लोग अगर कॉमन ले लेंगे तो बचेगा one upon a, one upon nine minus a और बराबर वन के। ये टू नीचे चला जाएगा। तो one upon a plus one upon nine minus a बराबर वन अपॉन टू। इसमें कॉमन लेंगे ए नाइन माइनस ए, इसका इधर गुणा होगा nine minus a plus a बराबर वन अपॉन टू। ए से ए कट गया, नौ दूनी आ जाएगा अठारह। इसका इधर गुणा होगा नाइन ए और माइनस कितना हो जाएगा ए स्क्वायर। ए स्क्वायर को इस तरफ लाएंगे, ए प्लस का ए स्क्वायर, इसको इस तरफ लाएंगे माइनस का नाइन ए, ये बचेगा प्लस के अठारह इक्वल जीरो। अब अठारह एकम अठारह, अठारह के ऐसे फैक्टर करेंगे कि नौ आ जाए तो क्या आएगा छः त्रिक अठारह। A square minus six a minus three a plus eighteen equal zero. A common लेंगे a minus six minus three common लेंगे a minus six equal zero. A minus six हो गया होल कॉमन बचेगा a minus three equal zero. एक बार इसको जीरो ले लेंगे, यदि a minus six equal zero तो ए इक्वल हो जाएगा सिक्स के। और फिर अगर इसको जीरो लेंगे, यदि a minus three equal zero तो ए इक्वल हो जाएगा थ्री के। अब ए बराबर सिक्स पर हम लोग बी का मान निकालेंगे, तो बी का जब मान निकालेंगे बी बराबर था नाइन माइनस ए, तो बी बराबर नाइन माइनस ए की जगह सिक्स रखा, तीन आया। तो एक क्या आ गया अंतःखंड रूप, ए का मान आ गया छः और बी का मान आ गया तीन, एक तो ये आ गए। और ए बराबर तीन पर, तो ए बराबर तीन पर जब निकालेंगे तो बी का मान आएगा नाइन माइनस तीन, एक जगह क्या रख देंगे तीन रख देंगे, नौ में तीन जाएंगे छः बचेंगे तो बी बराबर आ जाएगा छः। तो अब आपका मान जो आया वो ए आया तीन और बी आया छः, ये आ गया। अब क्या करेंगे हम लोग कि ए का मान, ए और बी का मान किस में रखेंगे, समीकरण एक में रखेंगे। तो पहले ए का मान अगर समीकरण एक में रखते हैं तो ए बराबर छः कॉमा बी बराबर तीन समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रख, तो एक दे रहा था यक्स अपॉन ए, तो यक्स अपॉन ए की जगह six plus y upon b, b की जगह तीन बराबर है। इसमें देखो इसको एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो सिक्स आएगा एलसीएम, तो छः एकम छः और ये आ जाएगा टू वाई इक्वल वन, छः का इधर गुणा हो जाएगा तो आएगा x plus two y equal six. अब ऐसे ही एक बार एक्स की जगह नीचे ए की जगह रख देंगे तीन और यहाँ पे बी की जगह रख देंगे छः, तब सॉल्व कर लेंगे तो आएगा टू एक्स प्लस वाई बराबर छः के। तो दोनों समीकरण इस प्रकार आ जाएंगे आपके। देखिए question number fourteen, fourteen number का क्वेश्चन कह रहा है बिंदु जीरो कॉमा दो से जाने वाली और धन एक्स अक्ष से इतने कोण बनाने वाली। तो बिंदु आपको दे रहा है जीरो कॉमा दो से जा रही है और कोण दे रहा है टू पाई अपॉन थ्री। इससे अगर हम यम निकालेंगे, प्रवणता, प्रवणता होती है टेन थीटा, तो एम बराबर टेन थीटा की जगह रखेंगे two pi by three. Pi का मान होता है एक सौ अस्सी से तीन में भाग देंगे बचेगा साठ, छः दूनी एक सौ बीस, तो एक सौ बीस आएगा। और एक सौ बीस जो टेन एक सौ बीस होता है इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, टेन, वैसे तो ये root minus three, minus root three का मान होता है, लेकिन कैसे आता है ये बता दें, नब्बे प्लस तीस लिख सकते हैं इसको। और आप लोगों ने पढ़ा है कि टेन नब्बे माइनस थीटा हो, नब्बे प्लस थीटा जाएगा द्वितीय चतुर्थांश में, द्वितीय में टेन माइनस का होता है और नब्बे से कॉट में बदल जाएगा तो कॉट तीस, और कॉट तीस का मान पता है क्या होता है, रूट थ्री होता है। तो रेखा का निकालेंगे समीकरण, रेखा का जब समीकरण निकालेंगे y माइनस वाई वन बराबर m x minus x one, y minus y one दे रहा है आपको दो, एम दे रहा है minus root three, x minus x one आपको दे रहा है जीरो, तो y माइनस टू इक्वल हो जाएगा माइनस रूट थ्री एक्स। ये इस तरफ आएगा प्लस के root three x plus y, दो उस तरफ जाएगा प्लस के दो, पहला समीकरण आ गया। अब देखो ये जो बिंदु है ये ऐसे कुछ है और प्लस का दो इधर होगा, होगा कि नहीं होगा, लेकिन कह रहा था यही दो इकाई की दूरी पर नीचे अगर प्रच्छेदित करे, ऐसे रेखा प्रच्छेदित करे इधर, तो इधर जब यहाँ पे बिंदु जीरो कॉमा क्या होगा माइनस दो, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है वाई डैश होता है, ऊपर वाई प्लस और नीचे वाई डैश की तरफ माइनस। तो अब वही बिंदु कितने दे रहा है जीरो कॉमा माइनस दो, तब कह रहा है रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो मूल बिंदु से नीचे, बिंदु से नीचे दो इकाई की दूरी पर रेखा का समीकरण, रेखा का समीकरण निकालेंगे y minus y one, y one की जगह आप कितना रखेंगे, माइनस दो, माइनस दो करेंगे तो प्लस दो हो जाएगा, बराबर m, m की जगह वही वैल्यू रखेंगे क्या, minus root three, minus root three और x माइनस एक्स वन की जगह जीरो, तो y प्लस टू बराबर माइनस रूट थ्री एक्स, तो y ये इस तरफ आएगा तो हो जाएगा प्लस के root three x plus y plus दो बराबर जीरो। ये आपका दूसरा समीकरण हो गया, ये पहला है, ये दूसरा हो गया। ठीक है, इस प्रकार इस क्वेश्चन के ये आंसर आ गए। देखो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखो, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझना। कह रहा है कि एक रेखा पर मूल बिंदु से जो लंब डाला जाता है, मूल, मूल बिंदु हो गया जीरो कॉमा जीरो, इससे जो इस रेखा पर लंब डाला जाता है तो माइनस दो कॉमा नौ पे मिलते हैं। तो ये बता चुके हैं, यक्स हो गया, ये वाई हो गया, ये एक्स डैश हो गया, वाई डैश हो गया, इसमें दोनों प्लस, इसमें एक्स माइनस वाई प्लस, इसमें दोनों माइनस, इसमें एक्स प्लस वाई माइनस। तो बिंदु दे रहा था माइनस दो कॉमा नौ, मतलब पहला माइनस दूसरा प्लस, तो माइनस वाला डैश पर होगा, वाई प्लस का बिना डैश पे होगा तो किसमें होगा, तृतीय चतुर्थांश में, इसलिए रेखा इस साइड से बनेगी। दोनों प्लस होते ऐसे बनते, दोनों माइनस होते यहाँ पे बनते। ठीक है, अब ये कह रहा है कि इससे इस पर क्या डाला गया, लंब, और इस बिंदु से ओके जाता है, पर मिलता है। तो अगर इसकी रेखा प्रवणता हम लोग निकाल लें तो इस वाले की जो प्रवणता होगी वो कितना हो जाएगी, अगर m निकालेंगे तो minus one upon M dash हो जाएगी। ठीक है, लंब रेखा की प्रवणता यही होती है। तो पहले निकालेंगे जीरो कॉमा जीरो और माइनस दो कॉमा नौ, माइनस दो कॉमा नौ की प्रवणता। इसकी जब प्रवणता निकालेंगे m बराबर, तो प्रवणता क्या होता है, प्रवणता होता है y one minus y two, तो वाई वन दे रहा है जीरो, वाई टू दे रहा है नौ, फिर होता है x one minus x two, x two कितना दे रहा है माइनस दो, तो क्या हो जाएगा प्लस दो, तो माइनस नौ बटे दो। अब निकालेंगे लंब रेखा की प्रवणता। अब लंब रेखा की जब प्रवणता निकालेंगे एम डैश तो क्या होगी माइनस वन अपॉन एम के, तो माइनस वन अपॉन माइनस नौ बटे दो, माइनस से माइनस कट गया तो एम डैश बराबर क्या आ जाएगा दो बटे आ गया। अब एक बिंदु भी पता है और प्रवणता भी पता है, अब रेखा का समीकरण निकालेंगे तो बिंदु माइनस दो कॉमा नौ से होकर जाने वाली, रेखा की प्रवणता y माइनस वाई वन बराबर m dash x minus x one. तो y माइनस वाई वन दे रहा है नौ बराबर m डैश दे रहा है दो बटे नौ और x माइनस एक्स वन दे रहा है माइनस दो तो प्लस दो हो जाएगा। नौ का इसमें गुणा करेंगे नौ, नाइन वाई माइनस हो जाएगा एट्टी वन, ये हो जाएगा two x plus two two जा फोर। अब देखो इसको उस तरफ ले जाएंगे तो दे रहा था टू एक्स, ये इस तरफ जाएगा माइनस के नाइन वाई, ये इक्यासी इस तरफ जाएगा तो प्लस का हो जाएगा और इक्यासी चार हो जाएंगे पचासी बराबर जीरो। ये इस रेखा का समीकरण आ गया। देखो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है, आपसे कह रहा है कि तांबे की छड़ की लंबाई कैपिटल एल सेंटीमीटर में और सेल्सियस ताप सी का रैखिक फलन है। एक प्रयोग में यदि एल इक्वल इतना तो जब सी बराबर इतना है, और एल इक्वल इतना आता है जब सी बराबर इतना आता है। कह रहा है समीकरण ज्ञात कीजिए। तो समीकरण आपने पढ़ा है कि y माइनस वाई वन बराबर y one minus y two, या पढ़ा है y two minus y one upon x two minus x one और x minus x one. Y two क्यों पहले किया इस बार, क्योंकि y क्या है, वाई टू ज़्यादा है, ठीक है। एक्स टू क्यों किया है पहले कि एक्स टू ज़्यादा है। तो y minus y one, y one की जगह क्या लिखेंगे इस वाले को, तो एक सौ चौबीस दशमलव nine four two equal y one y two दे रहा है एक सौ पच्चीस दशमलव एक तीन चार माइनस फिर वाई वन लिखेंगे तो आएगा एक दो चार दशमलव नौ चार दो और नीचे आ जाएगा एक्स टू दे रहा है एक सौ दस, ये दे रहा है ट्वेंटी और एक्स माइनस एक्स वन दे रहा है ट्वेंटी। तो y minus one two four point nine four two equal, इसको सॉल्व करेंगे तो देखो चार में दो जाएंगे बचेगा दो, तेरह में चार जाएंगे बचेगा नौ, इससे एक हासिल लेंगे यहाँ हो जाएगा दस, दस में नौ जाएंगे बचेगा एक। अब ये एक सौ चौबीस बचा, एक सौ चौबीस में एक सौ चौबीस के क्या बचेगा जीरो, ये क्या आ जाएगा नब्बे, ये आएगा एक्स माइनस ट्वेंटी, तो y इक्वल हो जाएगा zero point one nine two upon ninety x minus twenty, ये माइनस वाला उस तरफ जाएगा प्लस का हो जाएगा one two four point nine four two, ये हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, सेवनटीन कह रहा है किसी दूध भंडार का स्वामी प्रति सप्ताह नौ सौ अस्सी रुपये, नौ सौ अस्सी लीटर दूध चौदह रुपये प्रति लीटर के भाव से और बारह सौ बीस लीटर दूध सोलह रुपये प्रति लीटर के भाव से बेच सकता है। विक्रय मूल्य तथा मांग के मध्य के संबंध के को रैखिक मानते हुए यह ज्ञात कीजिए कि यदि प्रति सप्ताह वह कितना दूध सत्तर रुपये प्रति लीटर के भाव से बेच सकता है।
तो देखो सबसे पहले इसको मान लिया वाई वन, ये X one, Y two, X two, ठीक है। मूल को हमेशा एक्स में मानना। तो समीकरण जो हमारा होता है वो पढ़ चुके हैं आप लोग, होता है y माइनस वाई वन बराबर Y two minus Y one, X two minus X one, Y X minus X one. Y one minus Y two और X one minus X two करके भी निकाल सकते हैं, वो भी आ जाएगा, बस एक स्टेप बढ़ जाएगा, माइनस में आएगा, माइनस बाद में कट जाएगा। Y माइनस वाई वन दे रहा है नौ सौ अस्सी और बराबर वाई टू दे रहा है बारह सौ बीस माइनस नौ सौ अस्सी अपॉन सोलह माइनस चौदह और एक्स माइनस चौदह। तो y माइनस नौ सौ अस्सी इक्वल जीरो में जीरो जाएंगे जीरो आएगा, बारह में आठ जाएंगे बचेगा चार, ग्यारह में नौ जाएंगे दो बचेगा, ये कितना बचेगा दो, एक्स माइनस फोर्टी, दो से काटेंगे एक सौ बीस आएगा, तो y माइनस नाइन एट्टी बराबर आ जाएगा एक सौ बीस और x माइनस फोर्टीन। ये तो हमारा आ गया समीकरण। अब ये आ गया समीकरण। अब वो कह रहा है कि किस भाव से बेचना है, सत्रह रुपये के भाव से बेचना है। तो रुपए वाला एक्स मान रहे थे तो एक्स बराबर कितने रख देंगे, सत्रह रुपये प्रति लीटर के भाव से बेच रहा है। तो y माइनस नौ सौ अस्सी इक्वल एक सौ बीस और यहाँ पे रखेंगे सत्रह माइनस चौदह, तो हो जाएगा y माइनस नौ सौ अस्सी इक्वल सत्रह में चौदह जाएंगे तीन बचेगा, बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ आएगा। तो y बराबर आ जाएगा तीन सौ साठ प्लस नौ सौ अस्सी, तो y का मान आएगा, ये आएगा जीरो आठ छः चौदह नौ तीन बारह और एक तेरह, तेरह सौ चालीस लीटर वो क्या कर सकता है, दूध बेच सकता है। कितने के भाव से, सत्तर रुपये प्रति लीटर के भाव से। देखिए eighteen number question, eighteen number question में कह रहा है अक्षों के बीच रेखाखंड का मध्य बिंदु। देखो जैसे ये हो गया, अक्षों के बीच जो रेखाखंड, अक्ष ये होते हैं, जैसे ये यहाँ पे हो गया जीरो कॉमा ए और बी के फॉर्म में दे रहा है तो ए और बी के फॉर्म में लिखेंगे नहीं, इसका मान लो, मान लो एच कॉमा जीरो और ये हो जाएगा जीरो कॉमा के, और मध्य बिंदु दे रहा है ए कॉमा बी, ये दे रहा है। अच्छा ये क्या है, एक्स अक्ष पर अता कटा अंटाखंड कितना हो गया एच, और वाई अक्ष पर कटा अंटाखंड कितना हो गया के। और अंतःखंड रूप समीकरण आपको पता है, अंतःखंड रूप समीकरण होता था x upon A plus Y upon B बराबर वन। लेकिन जब ए होता था, जब यहाँ का ए होता था मान, तो ए की जगह एच दे रहा है तो यहाँ एच रख देंगे, बी की जगह के दे रहा है तो यहाँ के रख देंगे, समीकरण फर्स्ट हो गया। अब मध्य बिंदु दे रहा है जीरो कॉमा एच या एच कॉमा जीरो और जीरो कॉमा के का मध्य बिंदु।
मध्य बिंदु जो दे रहा है वो कितना दे रहा है, ए कॉमा बी। ठीक है, मध्य बिंदु का समीकरण होता है X one plus X two upon two, तो एक्स वन दे रहा है H plus zero upon two plus ये दे comma Y one plus Y two upon two और इतने बराबर दे रहा है ए कॉमा बी के, तो इतने बराबर ए के, तो एच अपॉन टू बराबर ए के, तो एच बराबर टू ए के। ऐसे ये तो के अपॉन टू बराबर बी के, तो के बराबर कितने के, टू बी के। अब एच और के के मान क्या करो, किसमें रख दो, समीकरण एक में रख दो। एच तथा के के मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखेंगे तो एक्स अपॉन एच, एच की जगह रखेंगे two A plus Y upon two B बराबर एक। दो इस तरफ भाग में है तो इस तरफ जाएगा, काय में हो जाएगा, गुणा में, तो आ जाएगा answer X upon A plus Y upon B बराबर टू। यही हमें सिद्ध करना था। देखिए nineteen number question, nineteen number question कह रहा है अक्षों के बीच रेखाखंड को बिंदु एच कॉमा के एक अनुपात दो के अनुपात में विभक्त करते हैं। ये अगर हो गया एक्स अक्ष पर कटा अंटाखंड ए, वाई अक्ष पर कटा अंटाखंड बी, तो यहाँ के जो निर्देशांक होंगे वो होगा ए कॉमा जीरो, यहाँ के जो होंगे वो होगा जीरो कॉमा बी। और इसके बाद आपसे कह रहा है कि इस पर जो है एक बिंदु है वो किस कितने अनुपात में डिवाइड करता है, एक अनुपात दो के अनुपात में। तो यहाँ का जो अनुपात दे रहा है वो क्या दे रहा है, एक अनुपात दो। तो यहाँ के अगर बिंदु आपको पता चल जाए, आपको निकालना क्या है, रेखा का समीकरण ज्ञात करना है। तो यहाँ के बिंदु पता चल जाए तो आप क्या करेंगे, अंतःखंड रूप समीकरण निकाल लेंगे। पहले तो इनकी प्रवणता निकाल लो। यहाँ के जो बिंदु दे रहा है वो दे रहा है एच कॉमा के और अनुपात दे रहा है एक अनुपात दो, एक अनुपात दो के अनुपात में विभाजित करता है। तो देखो निकालेंगे, देखो एक्स वन वाई वन ये बिंदु हो गया, बिंदु ए कॉमा जीरो और जीरो कॉमा बी को एक अनुपात दो के अनुपात में विभाजित करने वाले बिंदु, बिंदु क्या दिए गए हैं, एच कॉमा के। और अंतःखंड रूप का समीकरण क्या होता है, M one X two, M one कितना दे रहा है, एक, और एक्स टू कितना दे रहा है ज़ीरो प्लस एम टू कितना दे रहा है दो, एक्स वन कितना दे रहा है A upon two comma M one Y two तो एम वन कितना है एक, वाई टू कितना है बी प्लस एम टू कितना है दो, वाई वन कितना है ज़ीरो अपॉन दो upon M one plus M two, तो वन प्लस दो वन प्लस दो, और इतने का जो मान दे रहा है वो कितना दे रहा है एच कॉमा के, ठीक है। ये हो जाएगा टू ए, ये तो जीरो था तो टू ए अपॉन थ्री, ये हो जाएगा कितना बी अपॉन थ्री और इक्वल में आ जाएगा एच कॉमा के हो जाएगा। अब इससे निकालेंगे टू ए अपॉन थ्री बराबर एच के, तो ए बराबर आ जाएगा थ्री एच अपॉन कितने के टू के आ जाएगा। और इससे निकालेंगे बी अपॉन थ्री बराबर के के, तो बी बराबर कितने के हो जाएगा थ्री के के। अब निकालेंगे अंतःखंड रूप समीकरण, अंतःखंड रूप समीकरण। अब अंतःखंड रूप समीकरण क्या होता है, X upon A Y upon B बराबर एक के। वैल्यू रखेंगे एक्स अपॉन ए की जगह रखेंगे three H upon two plus Y upon B की जगह रखेंगे कितना थ्री के और बराबर वन, ये तो दो ऊपर चला जाएगा, तीन दोनों में नीचे कॉमन मिल रहा है, तो two upon H plus Y upon K equal हो जाएगा वन के, तीन इस तरफ जाएगा तो two X upon H plus Y upon K equal three. इसमें देखो क्या करेंगे, एच के ले लेंगे एलसीएम, एच के जब एलसीएम लेंगे तो के का इधर गुणा होगा टू के एक्स प्लस इसका इधर गुणा होगा तो H Y equal three, three इधर चला जाएगा two K X plus H Y equal three H K. ये इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। देखो ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा है रेखा के समीकरण को संकल्पना का प्रयोग करके, रेखा के समीकरण की संकल्पना का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि तीन बिंदु तीन कॉमा जीरो और माइनस दो कॉमा दो, तीन कॉमा जीरो माइनस दो कॉमा माइनस दो और दे रहा है एट कॉमा दो क्या है संरेख है। तो पहले तो इन दोनों बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण निकालेंगे, होकर जाने वाली रेखा का समीकरण। जब रेखा का समीकरण निकालेंगे तो क्या होगा, y minus Y one, Y one दे रहा है zero equal Y one minus Y two, Y one है जीरो माइनस वाई टू तो प्लस का टू हो जाएगा, X one minus X two तो माइनस पहले से है तो प्लस हो जाएगा, एक्स माइनस एक्स वन और एक्स वन दे रहा है तीन।
तो ये आ गया y equal to upon five, ये x माइनस थ्री, पाँच का इधर गुणा होगा five y equal to x minus six, five y उस तरफ जाएगा two x minus five y, छः इस तरफ आएगा तो ये तो वाई उस तरफ जा चुका है, छः इस तरफ आएगा प्लस का हो जाएगा। समीकरण पहला। अब बिंदु ये तो दोनों निकाल लिया समीकरण, तीसरे बिंदु जो दे रहा है एट कॉमा दो वो इस रेखा पर स्थित है, तो एट कॉमा दो जब इस रेखा, संरेख का मतलब तीनों इसी रेखा पर स्थित है, तो जब एट कॉमा दो भी इस रेखा पर स्थित है तो हम लोग क्या करेंगे, एट कॉमा दो इसको रेखा को संतुष्ट करेंगे। लिखेंगे यदि बिंदु एट कॉमा दो भी इस रेखा पर स्थित हैं तो वे इस रेखा को संतुष्ट करेंगे। एल एच एस लिया, two x minus five y, two into x की जगह पे रखेंगे एट, फाइव इंटू वाई की जगह पे दो, आठ दूनी सोलह माइनस दस बराबर क्या हो जाएगा छः के। अतः ये दोनों बिंदु और ये तीनों बिंदु क्या हैं, संरेख हैं। अतः तीनों बिंदु संरेख हैं। बात समझ में आ गई। तो इस प्रकार जो एक्सरसाइज आपकी थी क्लास इलेवेंथ की एक्सरसाइज 10.2 सरल रेखा, वो भी आपकी क्या हुई, कंप्लीट हो गई।